Irfan Ramzan Sheikh. अक्टूबर 16-17 2017 की मध्य रात्रि के दौरान आतंकवादियों ने एक राजनीतिक कार्यकर्ता मोहम्मद रमजान शेख के घर को घेर लिया। जब उनके 14 साल के बड़े पुत्र इरफान रमजान शेख ने दरवाजा खोला तो देखा कि बरामदे में एक ही राइफल एवं ग्रेनेड के साथ तीन आतंकवादी खड़े थे। आपने अपने परिवार पर खतरे को भांपते हुए उच्च साहस का प्रदर्शन कर उनका सामना किया ताकि वे घर के अंदर प्रवेश न कर सकें। इसी बीच आपके पिता घर से बाहर निकले तो आतंकवादी उन पर टूट पड़े। अपनी स्वयं की सुरक्षा की एक क्षण भी परवाह किए बगैर आप अपने पिता और परिवार के दूसरे सदस्यों के जीवन को बचाने के लिए आतंकवादियों पर टूट पड़े। आतंकवादियों की अंधाधुंध गोलीबारी से आपके पिता गंभीर रूप से घायल हो गए। फिर भी आपने हिम्मत नहीं हारी और उस आतंकवादी से भिड़ गए जिसने आपके पिता पर अंधाधुंध गोलीबारी की थी और उसे बुरी तरह से घायल कर दिया। आतंकवादियों ने जब वहां से भागने की कोशिश की तो आपने उनका पीछा किया और ऐसी परिस्थिति में वे अपने साथी आतंकवादी की लाश को छोड़कर भाग गए। इस तरह इरफान रमजान शेख ने इतनी छोटी सी उम्र में असाधारण साहस और परिपक्वता का प्रदर्शन किया। इरफान रमजान शेख।